पिस मारक को देखकर आपको अंदाजा लगेगा कि यह उस समय पर मौर्य का बहुत बड़ा भवन रहा होगा और मौर्य जो है वे यहाँ पर सुपबुद्धं पबुजन्ती सदा गौतमा सावका एसंदिवाचरतोच निचंग बुद्धगतासती जिसकी दिन रात हर समय बुद्ध विश्यक स्मृती बनी रहती है वे गौतम भगवान बुद्ध के शावक सदाईव भली बाती प्रभुद्ध जागृत बने रहते है सद्या बीद गई है लेकिन सब्यता वही पर है समय बीद गया है लेकिन रह वही पर है जैभीम नमो बुद्धाए स्वागत है आप सभी का आपके चेहते चैनल पर जिसका नाम है बोधी सत्व इस चैनल के माध्यम से आपको प्रियदर्शी चक्रवर्ती समराठ अशोग इ के बाद में भी हजारों वर्ष तक किया गया है ऐसे वीरान और अन देखे बौदस्तल यह जो चैनल है आपको दिखाने की कोशिश कर रहे है इस चैनल का आज का यह वडियों बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस चैनल के पिछले वडियों भी बहुत ही महत्वपूर्ण है अगर वे आपने अभी तक नहीं देखें तो वे जरूर देखें आज का यह वडियों बिहार राज्ये के पश्चिमी चंपारन जिले के नरकटिया गंज तैसील के चनकी गड़ यहां का है यहां यह जो चनकी गड़ है यह बहुत ही प्राचिनतम है यहां पर प्रियदर्श ने फॉसली प्राप्त होती है यहां पर के इस चानल के माद्यम से आपको देनी के कोशिश करें यहां पर देखें यह जेसालीस से और पर अना बहुत ही सुलब फ़े चोड़कों से सकतो है अंधव यहां पर शासन प्रषासन के उतिमाल कर ईस चन पर पुर्हाथ जो सप्षो Games वर में धिखाया देता है तो चलि के जो फुल न वीडियो है, हम शुरू करते हैं और यह जॉन आनकर यह लेनी की कोशिश करते हैं, तो चले आज के वडिये हम शुरू करते हैं यहसतल बेतिया से 40 km की दूरी पर और नरकटिया गंश से 8 km की दूरी पर स्थीत है चंकीगड यहस्तली प्राचीन काल से वैभव संपन रही है चंपारन जिला जो प्राचीन काल से चंपा के पेडों का जंगलिक शेत्र हुआ करता था जहां बौदविक्कू, जैनमुनी और तपस्यों का एकांत निवास हुआ करता था हिमाले के तराई प्रदेश में बसा हुआ यह एतिहासिक जीला, जल और वनसंपदा से पूर्ण है ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि पीपलीवन के मोर्यों ने इशिक शेत्र में आसरा लिया था जो भगवान बुद्ध के समय एक गनतंत्र गनराज्य का महत्वपूर्ण हिस्सा हुआ करता था पश्चिमी चमपारण के भिकना थोरी, रामपुर्वा, चनकी गड़ और लोरिया नंदन गड़ यहस्तल एक दूसरे से जुड़े हुए है हम आये हुए है बिहार राज्य के पश्चिमी चमपारण के नरकटिया गंज इस मंडल के चनकी गर यहाँ पर तो यह जो चनकी गर है देख सकते हैं आप यहाँ पर किस प्रकार से भारतिय पुरातत विभाग द्वारा सवरक्षित समा रहे हैं एक्च्वल में यह बहुत बड़ा गड़ हुआ करता था और यह जो गड़ है अभी आपको लग रहा होगा यह गड़ आधुनिक गड़ रहा होगा फिर हाली का मतलब 400-500 साल पुराना यह गड़ रहा होगा लेकिन ऐसा नहीं है यह जो गड़ है यह पूरी तरीके से मौर यह कालिन गड़ है यहाँ पर वैंसंग द्वारा जब यात्रा की गए थी तब यहाँ पर इस तली को उनके द्वारा देखा गया था यहाँ पर बहुत बड़ा उस समय पर संगराम हुआ करता था लेकिन देखें यह जो गड़ देख पारे हो आप यह गड़ कहा जाता है यल टाइप में हैं मतलब जो हम एल आक्षर लिखते हैं उस एल आक्षर में है यह पूरा चोकूंड था लेकिन इसका जो ज्यादातर हिस्सा जो है वड़ा है या फिर के माध्यम से यहां पर जो परियाठक आते होंगे उनके लिए रहने के विवस्ता की ती और इस पूरी स्टलिकों रेलिंग्स लगाए गई है जिस प्रकार से स्टूपों को होती है वैसे उस डिजाइन में आधुनिक रेलिंग से और यहां पर जो ऑफिस दिखाई यह जिसे हम चैते कमान कहते हैं वह कमान जो है यह यहां पर लगाई हुई दिखाए देजाइन आपको यह जो शेप लंबी शेप दिखाए दे एक बहुत बड़ा इटो का जो धाचा है और धाचा आपको सामने की और से दिखाए देगा यह लगभग 90 फीट इतना चाहिए यहां यह आपको यह जो बॉज्टरी दिखा इस पूरे बॉज्टरी में और इस बाउंडरी के भार भी इसके जो पूरी नियूँ जो है समारक की वे थी लेकिन यहां पर यह जिसका जो निर्बान कारी है इसाब पूर वहां तीसरी सधी यह फिर उससे पहले भी कैया गया होगा मतलब चंद्रगुप्त मौर इनके समय पर भी क्या गया होगा लेकिन यहां पर यह जो स्मारक है यह धीरे-धीरे कर यह पर हम देखेंगे यहां पर एक पेड़े इस पीपल के पेड़ के नीचे बहुत बड़ी संख्या मेंय आपको दिखाए मतलब यह जो शेत्र है पूरा ऐसा बड़ा शेत्र था चोकुनाकार में और यहां से आपको यहां की जो इटे हैं यहां की जो परते हैं यह पूर शेत्र में इस प्रकार की जो परते हैं आप देख पारे हो यह सारी इटे मौरे कालिन है और यह परते इस प्रकार से यहां पर ह हुआ करती थी और आगे देखेंगे तो आगे यहां पर लोगों ने उपर जाने के लिए रास्ता बनाया हुआ है देखें यह जो धाचा है जो की हम प्रेइट यहां पर से रास्ता बना हुआ है शीड APP बनी बनी शीडिया होगे सावे एक तो महा बारत से जोड़ा जाता है गरमन दोग के अधिवसेल महा नहीं जाती 1977 इसने एक एक से क्यानेय हैं तो होग चेह नहीं थे श्हें पनाकिट नहीं जाती गड़ के राजा है और यहां पर जो राजा रहा करते थे इस गड़ में वह उनका नाम जनक था और जनक से ही यह जो तल है इस तली का नाम जो है चनक चानकी गड़ या फिर चानक के भी इससे कहा जाता है लेकिन चानक से इसका कोई समझ नहीं है चानक के से इसलिए जोड़ा यहां ह larg करते लिया सैंटे जो नंदंगड के जो राजा थे वो बौध थे और उन्हों ने अपनी बहन को यहां पर जो जनक राजा रहा करते थे उनको धिया था और उंको उनका यहां पर विवास से निष्टरन के व समय पर जो विहारों का जो निर्मान कारिया है वे हुआ होगा और साथी साथ यहां पर यह जो स्तली है यह मौर्यों से जुड़ी दूए स्तली है शायद से यहां पर उस काल में मौर्य भी रहा करते होंगे क्यूंकि अगर आप इस पूरे लब इसको देखेंगी इस मारक को देखेंगे पर आपको अंदाजा लगेगा कि यह उस मैं पर मौर्य का बहुत बड़ा भवन रहा होगा और मौर्य जो है वे यहां पर उस समय पर आया जाया करते रहेंगे या फिर यहां पर उनका वास्तों रहा होगा और गड़ के ऊपर यहां पर हमें एक छोटी से जो है यहां पर मंदिर दिखाए दे रहा है चोटा सा आई यह देखें यहां पर एक छोटा सा जो है मंदिर बनाया गया है इस प्रकार से यहां पर जो शीवलिंग बनाने की कोशिश की गई है और यहां पर यह बड़ी बड़ी दीवारे हैं और यहां पर बड़ी बड़ी खोलिया हुआ करते थी यहां पर सिविलाइजेशन जो है एक तो यहां पर लिविंग पॉपस के लिए उसकी आ जाता था और और यहां पर शैद से जो विहारों के जो आउशेश है उपरी सतय पर उस समय पर रहे होंगे और अब यहां पर हमें सिर्फ यह दीवारों के जो छत्य वे दिखा देते हैं यहां पर उत्खननने गोए हैं उसे सामने लायक है यहां से उससे आमने हमने आपर पूचा और वीविलेने की कोशिश के उन्होंने कहा कि यहां पर कई सारे जो बड़े बड़े खोलिया है और जो भवन हैं यहां पर भवन कंध अशेश जोह हैं वे भिक्रे हुए हैं देखे यहां पर जो फोर्ट है बहुत बड़ा हुआ करता था हाइट में लोग कहते इससे देखने के लिए ऐसी मूड जो अपना सर जो है उपर करना पड़ता लेकिन तो भी जो समारक है उस समय पर नहीं दिखाई देता इतना भव्य इस समारक जो है उ देखे 24 किलोमेटर के दूरी पर लोरियान अंधन गड़ है जो वह बहुत बड़ा स्तूप है महाकाय स्तूप और उस स्तूप के बारे में कहा जाता है उस स्तूप के अंदर जो यहां के मतलब पीपली वन के जो मौरिय थे उनके माध्यम से जो भगवान बुद्ध की जो आ पूरिय है वे समेठते हैं और उसके ओपर वे स्तूप बनाते हैं जिसे लौरियान अंदन गड़ का जो गड़ है एक्षिलि में वह बहुत बड़ा स्तूपा है उस तूप के अंदर यह जो राक है उस राक को स्तापित के आगया था इसलिए लोरियान अंदन गड़ को देख सकते हूं बहुत बड़ा अभी इसकी जैसे मैंने बताया आपको 90 फीट है यहां से जो लॉरियान अंदन गड़ का जो गड़ है वे यहां पर से दिखाए देता था यानि प्राचिन जो स्थूप है वे यहां पर दिखाए देता था और यहां पर जो सेटलमेंट है आउती सुन्दर दिखता है इसकी जो एटाय है हम ऐसे ही दिख जाती है अगर हम सब्रक में अबलब धूप में आते हैं तो सामनी की दिशा में से यहां पर कहें जो समारक की इटे जो है वे हमें ऐसे ही दिखाई पड़ती है आई यह जाडिया बहुत बढ़ चुकी है यहा यहां पर लोग जो है आया जाया करते हैं इस शेत्र में अब हुआ है यह देखिए वह जहां पर इटो पर थे वहां पर आम आयो हुए कि देखिए यहां से जो चन की घर है जो गाव है यहां का चन की घर का देखिए और यहां यहीं से पूरी जो इटों की परत है वे दिखाई देती है यह बर्ति देखिए अभी यहां पर आप देख पाँ एँट जहाँ पर आभी हम खड़े है के यहां पर एक स्टूपनुमा आउशेश है एक सर्कुलर है स्टूप के उपर उपरूपरवाला हिससा आप देख पाँ बेख भाड़ कर स्टूपों के जो भी ऑउषेश है वे जो नीव है यहाँ पर हमें इस गड़ के ऊपर दिखाए दिती है और आगे हमने खोली ओके जो अउशेश है वे देखे हैं देखिए जो गड़ है इस गड़ के अन्य पुरा तत्विक साक्ष और जानकारी जो है जो युवक है शंशोदक है जिनका नाम है प्रिंस बुद्ध कर शीके मिले हैं काइप्रकार जली हैं बड़ीट मीले हैं हाली में ग्रामनी दवारा बताए गया क IF लिए तेपजाणी का निशान था तो उसको उनने पाटने में दिया गया है वहां है झानी जानते हैं लेकि में गोके फञाए अशी बढ़े खें स्यंभने ूख को उनको पिपली वन का जो अवशेश है वो परकास में सकते हैं और इसी तरह इसे हम एक अनुरोदार करें इसके इसके बहुत अवशकता है अलागी साल बर में एक वर इसकी सफाई होती है लेकिन आज पास भी आप देखेंगे कि गड़ इतना ही बड़ा नहीं था गड़ बहुत अब कर जंगलों में कई पुरा तत्विक अफस सीस आज भी है जो आज से अंचुई पहली अंचुई पहलिया है जिसे जिससे पर सोद खोजा जाना अती अभशक है हुआ है कि एंट और जहा टरूश को पिसको फिसका है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो